एक संदेश मैं इस मंच से भाजपा और मोदी सरकार को देना चाहता हूं कि अगर आपको लगता है कि 140 सांसदों को निलंबित करके आप हमें डरा सकते हैं, आप हमें धमका सकते हैं, तो आइए इस सभा में आइए और देखिए कि INDIA अलायंस ना डरा है ना झुका है, हम लड़ाई के लिए तैयार हैं। वो चाहे हम पर जितना भी जुल्म कर लें, जितने भी ईडी के कार्यकर्ता, ईडी के अफसर भेजे, पुलिस के द्वारा अत्याचार करे, लेकिन लड़ाई हमारे डीएनए में है, लड़ाई हमारे खून में है, लड़ाई हमारे इतिहास में है। हम लड़े थे स्वतंत्रता के लिए, हम लड़े थे जुल्म के खिलाफ, आज हम लड़ रहे हैं भारत को अखंड रखने के लिए। हम लड़ रहे हैं अपने दल के स्वाभिमान के लिए, हम लड़ रहे हैं गरीबों के लिए, किसानों के लिए, श्रमिकों के लिए। हमारी मांग क्या थी? हमारी मांग थी कि राष्ट्रीय सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक हुई 13 दिसंबर को, तो अपने चूक को कबूल करने के लिए गृह मंत्री को सदन में आना चाहिए। यही लोकतंत्र का नियम है, यही लोकतंत्र का कानून है कि जब जब इस सरकार से भूल होती है तो प्रजा के प्रति जवाबदेही होनी चाहिए। लेकिन इस सरकार का इतना अहंकार, इस सरकार को अपने ताकत पर इतना अहंकार कि गृह मंत्री यहां पे नहीं आकर एक निजी चैनल के पास जाकर अपनी मन की बात करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी सदन में नहीं आकर एक निजी अखबार में वार्तालाप के दौरान अपनी बात रखते हैं। साथियों, आज इन दो नेताओं का, इस दल का अहंकार को तोड़ने का वक्त आ चुका है और इसके लिए हम लड़ेंगे, इसके लिए हम एकजुट रहेंगे, नहीं तो आज हमारे देश में एक बहुत बड़ा खतरा है। इस खतरे की अलग-अलग उदाहरण हमने देखे।
हमने देखा कि मणिपुर में किस प्रकार से आज विभाजन हो चुका है। मणिपुर में लोगों को आज किस प्रकार से दफन किया जा रहा है, हम देख रहे हैं। हम देख रहे हैं कि कैसे हमारी हरियाणा की बेटी, हमारे महिला जो खिलाड़ी है, आज उनके साथ कैसे अन्याय किया जा रहा है। हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से गरीब और अमीर के बीच जो दूरी है वो और बढ़ती जा रही है। हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से किसानों पर आक्रमण किया जा रहा है। आज हम इस मंच से उन किसानों को नमन करते हैं जिन्होंने एक साल संघर्ष करके अंत में जाकर उन्होंने जीत कायम की और मोदी जी के तीन काले कानून को वापस किया। आज उसी तरीके से हमको एक साथ लड़ना है। हम पर जुल्म होंगे, हम पर अत्याचार होंगे, कभी-कभी हार का भी हमको मुकाबला करना पड़ेगा, लेकिन अंत में जाकर भारत की प्रजा आज वो हमारे साथ है, वो बेरोजगार युवा आज हमारे साथ है। तो इसीलिए आज यहां पर उपस्थित होकर आपने जो अपना साहस और ताकत प्रकाशित किया, उसके लिए मैं सभी को मैं धन्यवाद करते हुए, अपने तहे दिल से आभार प्रकट करते हुए, INDIA अलायंस जीतेगा ये घोषणा करते हुए मैं यही अपने शब्दों को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।